साथियों, आत्मनिर्भर भारत के लिए हमारे एजुकेशन सिस्टम का कितना बड़ा महत्व है, ये आप सभी भली भांति जानते हैं। बीते दिनों में आपने national education policy के बारे में काफी कुछ पढ़ा होगा, काफी कुछ डिस्कस किया होगा। national education policy हमारे 21वीं सदी के आप जैसे युवाओं के लिए ही है। वो युवा जो वर्ल्ड को लीड करेगा, साइंस और technology में भारत को ग्लोबल लीडर बनाएगा। इतना ही नहीं, इस एजुकेशन पॉलिसी में तमाम ऐसी बातें हैं जो आप जैसे छात्रों की विश लिस्ट में सबसे ऊपर थी। साथियों, मुझे विश्वास है कि अपनी एजुकेशन की जर्नी में आपने महसूस किया है कि शिक्षा और परीक्षा हमारे students के लिए बर्डन नहीं बने, students को अपने मनपसंद सब्जेक्ट पढ़ने की ज्यादा आजादी मिले। इसलिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति को मल्टी डिसिप्लिनरी बनाया गया है। सब्जेक्ट की फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है, मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट के अवसर दिए गए हैं और सबसे अहम, देश की नई एजुकेशन पॉलिसी एजुकेशन को technology से जोड़ेगी, technology को हमारे students की थिंकिंग का इंटीग्रल पार्ट बनाएगी, यानी students technology के बारे में भी पढ़ेंगे और technology के जरिए भी पढ़ेंगे। एजुकेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल हो, ऑनलाइन लर्निंग बढ़े, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इसके रास्ते खोल दिए गए हैं। टीचिंग और लर्निंग से लेकर एडमिनिस्ट्रेशन और असेसमेंट तक technology की भूमिका बने, इसके लिए नेशनल एजुकेशन technology फोरम भी बनाया जा रहा है। हम एक ऐसे इकोसिस्टम की तरफ बढ़ रहे हैं जहां हमारे युवा technology से सीखेंगे भी और सिखाने के लिए नई technology इनोवेट भी करेंगे।
IIT के साथियों के लिए तो इसमें इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज हैं। नए सॉफ्टवेयर, नई डिवाइसेस और गैजेट्स जो वे ऑफ एजुकेशन को रिवॉल्यूशनाइज करें, उनके बारे में आप ही को सोचना है। ये आप सबके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। आप अपने बेस्ट को बाहर लाएं, यूटिलाइज करें।